हेलो एवरीवन, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में अपन कुछ चीज़ों को लेकर डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है, जिसमें अपन एफवीजी के बारे में डिस्कशन करेंगे कि एफवीजी क्या होता है, ठीक है। तो एफवीजी के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। एफवीजी मतलब होता है fair value gap, ठीक है। Fair value gap एक trading strategy होती है, इसको आप कैसे यूज वगैरह कर सकते हैं उन सारी चीज़ों को लेकर इसमें अपन डिस्कशन करेंगे, ठीक है। इसके लिए कोई टाइम फ्रेम वगैरह की रिक्वायरमेंट नहीं होती। जिस टाइम फ्रेम पे आप ट्रेड करते हैं, या आप मान लीजिए फाइव मिनट पे करते हैं तो फाइव फ्रेम टाइम फ्रेम आपके लिए सूटेबल होगा। अगर आप टेन मिनट पे करते हैं तो टेन मिनट आपके लिए बेटर होगा। आप वन आवर पे करते हैं तो वन आपके लिए बेटर होगा, ठीक है। तो चार्ट में अपन सारी चीज़ें देखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या है, यहाँ पे ये एक रेड कैंडल है। इस रेड कैंडल को आप कंप्लीटली लेने वाले हैं फर्स्ट कैंडल के तौर पे, ठीक है। पहले मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर लिख लिख के समझा देता हूँ हर चीज़ ताकि समझ में आ जाए। फर्स्ट ऑफ ऑल अपन क्या करेंगे, बाई साइड की liquidity देखेंगे, ठीक है। ये बाई साइड के लिए कैसे काम करेगा, तो बाई साइड की liquidity देखने के लिए आपको दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपका जो मार्केट है, ठीक है, वो बाई होना चाहिए। देन बाई के अंदर ही अपन सारी चीज़ों को लेकर डिस्कशन करेंगे। तो मान लीजिए ये जो कैंडल है, ये रेड वाली, ये आपकी फर्स्ट कैंडल है, ठीक है। बाई साइड के अंदर की फर्स्ट कैंडल है, ये फर्स्ट कैंडल यहाँ पे मैंने मार्क कर दी इसको, ये आपकी फर्स्ट कैंडल है। जब भी आपका मार्केट अगर अप ट्रेंड में हो, ठीक है, तो वहां पे आपको क्या करना है, बाई साइड में जो liquidity होगी, यानी कि बाई साइड की कैंडल का आपको हमेशा टॉप देखना है, ठीक है। फर्स्ट तो आपका ये हो चुका, ठीक है, कि आपकी जो भी फर्स्ट कैंडल रहेगी बाई साइड में, उस कैंडल का आपको टॉप देखना है, ठीक है। एंड जो थर्ड कैंडल रहेगी, ठीक है, थर्ड कैंडल का आपको यहाँ पे लो देखना है, ठीक है। आपका थर्ड कैंडल का यहाँ पे क्या देखना है, लो देखना है, ठीक है। थ्राइस जो कैंडल होगी थर्ड वाली, तो यहाँ से क्या होगा, ये फर्स्ट कैंडल हो गई, फर्स्ट कैंडल के बाद ये थर्ड कैंडल का लो गया, ये आपका एफवीजी बन गया, ठीक है। जो थर्ड वाली कैंडल होगी उससे ऐसे मार्क करना है आपको, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि एफवीजी क्या होता है। अब मैं आपको यहाँ पे चार से पांच बार जो है जोन मार्किंग के माध्यम से समझा देता हूँ सारी चीजें, ताकि क्लियर हो जाएगी। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है कि आपका मार्केट जब भी बाई साइड में जाता है तो वहाँ पे आपको कुछ चीज़ें देखनी है जिससे आप सारी चीज़ें क्लियर कर सको। अगेन यहाँ पे चलते हैं, तो आपकी फर्स्ट कैंडल कौन सी हो जाएगी, एक थोड़ा सा इसको।
सही कर लेता हूँ मैं। तो यहाँ पे क्या होगा कि आपकी ये जो रेड कैंडल है, ये रेड कैंडल आपकी फर्स्ट कैंडल हो गई और ये वाली आपकी थर्ड कैंडल हो गई। बट मार्केट क्या हुआ, इस बार थर्ड कैंडल को रेस्पेक्ट करके यहाँ से आया, देन मार्केट डाउन गया, यहाँ तक गया। तो अब आपका क्या होगा कि जब भी मार्केट इसको ब्रेक कर देगा, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कर देगा liquidity लेने के बाद में, तो आपका क्या होगा कि ये फर्स्ट कैंडल जो होगी इसका हाई पॉइंट एंड ये जो पूरा यहाँ पे ये जो एरिया बचा हुआ है, चाहे आपकी कैंडल अगर यहाँ तक भी आ जाती, इतना सा जोन बचता, तो ये आपका मार्किंग होता एज ए FVG, यानी कि fair value gap, ठीक है। बट आपका मार्केट क्या हुआ, वहाँ तक नहीं आया, तो आपको कि जो जोन मार्किंग करनी है वो क्या करना है कि फर्स्ट कैंडल का हाई हो गया एंड थर्ड कैंडल की जगह ये वाली कैंडल लो तक आई है, तो ये हो गया। तो ये जो पूरा जोन बना है आपका एज ए FVG वर्क करेगा ये वाला जोन, ठीक है। और ये वाली जो कैंडल की हाई से लेकर डाउन तक पूरी बॉडी वाली है, ये एज ए order block काम करेगा, ठीक है। तो आपको FVG भी समझ में आ गया होगा, आई होप सारी चीज़ समझ में आ रही होगी धीरे धीरे। अब FVG के बाद आता है कि FVG कहाँ कहाँ पे अपने को देखना है एंड कौन सा FVG अपने लिए वर्क करेगा, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे FVG के बारे में बता देता हूँ कि FVG एक्चुअली में वर्क कौन सा करेगा, ठीक है। तो सबसे पहले अपन थोड़ा स्ट्रक्चर मैपिंग वगैरह करते हैं। यहाँ पे मान लीजिए आपका मार्केट यहाँ पे आया, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद मार्केट ने क्या किया कि कैंडल क्लोज नहीं की, तो यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट ने ओनली सिर्फ liquidity, ठीक है। यहाँ पे कैंडल क्लोज वगैरह हुई या नहीं हुई ये आपको देखना पड़ेगा। तो देखते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पे क्या हुआ कि कैंडल क्लोज नहीं हुई अपनी प्रॉपर, ठीक है, अपनी कैंडल क्लोज नहीं हुई। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये liquidity पॉइंट हो गया। अब मार्केट का लो कैंडल कौन सा था, ये वाला, ठीक है, अपन ने ये मान लिया यहाँ पे। तो एक तरीके से आपको समझाने के हिसाब से बता रहा हूँ, थोड़ा समझने का प्रयास करना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा IDM, इंड्यूसमेंट, ठीक है। इंड्यूसमेंट क्या होता है आप वीडियो जाके देख सकते हैं, ठीक है। अब अपने पास दो चीज़ हो चुकी है, ये अपना IDM कंफर्म हो गया। अब जब भी मार्केट अपना इस हाई को ब्रेक करेगा, क्योंकि ये कैंडल यहाँ स्वीप हो गई, ठीक है, तो ये कैंडल कंसीडर की जाएगी। तो मार्केट इसको जब भी कैंडल क्लोज कर देगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, ये हो गया आपका बॉस। अब क्या होगा, अब आप समझिए कि आपका जो बॉस हो गया उसके बाद में आपका ये वाला लो पॉइंट था, बट मार्केट ने यहाँ क्या किया, अगर मार्केट यहाँ कैंडल क्लोज कर देता तो यहाँ पे आपका ये क्या हो जाता, चोज हो जाता, बट चोज ना हो गया, क्या हुआ यहाँ पे, ये liquidity स्वीप, ठीक है। और ये liquidity कहाँ पे स्वीप हो गई, यहाँ से ये liquidity जो इस कैंडल से इस कैंडल तक यहाँ पे स्वीप हो गई। अब ये liquidity कहाँ स्वीप हो गई, ये liquidity आ चुकी है इस जगह पे, ठीक है, आप समझिएगा, ये liquidity यहाँ पे आ गई, बट ये liquidity भी यहाँ पे क्या हुई, ग्रेप ना होके ये कहाँ पे डाउन पहुंच गई, ये liquidity वाली डायरेक्ट पहुंच गई यहाँ पे। और उसके बाद फाइनली आपका यहाँ पे ये हुआ है आपका क्या, कैंडल क्लोज।
अब समझिए यहाँ पे हुआ क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे मार्केट ने क्या किया कि बॉस ले लिया, बॉस लेने के बाद क्या हुआ यहाँ पे मार्केट को, अगर मार्केट मान लीजिए विक ना देके ऊपर विक क्लोज होती तो ये कैंडल क्लोज हो जाती, तो यहाँ पे आपका डायरेक्ट चोज हो जाता है, यानी कि चेंज ऑफ स्ट्रक्चर हो जाता है डायरेक्टली, ठीक है। पर मार्केट ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका चोज हो चुका है, बट मार्केट अभी तक यहाँ पे चोज यहाँ पे कंफर्म हुआ है। उसके बाद क्या हुआ कि ये रिसेंट वाला ये आईडीएम हो गया आपका, ये आईडीएम इसको कंसिडर करते हैं अपन, ये आपका क्या हो गया आईडीएम, और मार्केट वापस उसी डायरेक्शन में स्टार्ट हो गया, तो ये आपका हो गया बॉस, ठीक है, बॉस हो गया आपका यहाँ पे। अब समझना मैं कहना क्या चाहता हूँ, देखो ये क्या हुआ, वी शेप में बन चुका है एक, ठीक है, वी शेप के अंदर ये चीज़ बन चुकी है कुछ इस तरह। ये इसका लो पॉइंट है और ये इसका हाई पॉइंट है। तो देखना अब मार्केट पास, मार्केट के पास ओनली सिर्फ दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ रिसेंट वाला order block plus FVG and जो, अ, लास्ट वाला बचता है ऑर्डर ब्लॉक एफवीजी, ठीक है। तो अपन उसको थोड़ा सा मार्किंग करते हैं। तो अब क्या है कि आपका जो मार्केट है इसके पास ये आपकी कैंडल है, ठीक है, ये वाली, इसको नहीं लेना ऐसे कैंडल्स को, थोड़ा जैसे जैसे आगे बढ़ता हो कैंडल्स को लेना। तो ये आपकी फर्स्ट कैंडल का यहाँ से क्या होगा, ये फर्स्ट कैंडल का हो गया हाई एंड थर्ड कैंडल का लो, ठीक है। अब जब भी मार्केट इस पोजीशन में आएगा तो इसको टैप करेगा। तो देखिए मार्केट ने क्या किया, मार्केट यहाँ से अप जाने के बाद क्या हुआ, मार्केट यहाँ से अप गया, उसके बाद मार्केट ने ये एक कैंडल बनाई, देन मार्केट अप गया, ठीक है। अब मार्केट यहाँ पे डाउन आया, आपने डायरेक्ट एफवीजी देखा एंड मार्केट को यहाँ तक एंट्री ले ली, ठीक है। और ये पूरी कैंडल जो ऑर्डर ब्लॉक काम करेगी अपना, ठीक है। तो मार्केट क्या हुआ, नेक्स्ट टाइम जब भी आया तो अपना एफवीजी प्लस ऑर्डर ब्लॉक इनसे ही अच्छी खासी एंट्री आपको देके गया है मार्केट, ठीक है। और कहाँ से गया, अगेन मार्केट क्या हुआ कि यहाँ पे लोगों को ट्रैप करने के लिए पूरा आया ऑर्डर ब्लॉक के अंदर, देन आपको यहाँ पे एंट्री दी, देन अगेन आया एंड मार्केट ने अगेन यहाँ तक आपको एंट्री दी, ठीक है। तो ये मार्केट ने क्या किया, ट्रैप करने का ट्राई किया आपको, ठीक है। देन मार्केट ने क्या हुआ, ये देखिए इसको नीचे कहीं भी ब्रेक नहीं किया है मार्केट ने। अगर आप इसको ऐसे कंसीडर करेंगे तो मैं थोड़ा आपको और भी सिस्टमेटिकली समझा देता हूँ। यहाँ पे क्या हुआ, ये एक, ये क्या हुआ आपका डब्लू पैटर्न बन गया कुछ इस टाइप का, ठीक है। ये डब्लू पैटर्न पे अच्छी खासी एंट्री मार्केट ने दी और एज ए एसएमसी भी इसने अच्छा खासा वर्क किया है यहाँ पे, ठीक है। अगर मार्केट मान लीजिए इसको ब्रेक कर देता, यानी कि कैंडल इससे नीचे क्लोज कर देता, तो अपने पास जो नेक्स्ट ऑप्शन बचता कौन सा, ये फर्स्ट कैंडल का हाई हो गया और ये थर्ड कैंडल का लो हो गया। ये तो था अपना एफवीजी, यानी एफवीजी मतलब Fair Value Gap, ठीक है। तो, तो ये तो हो गया अपना एफवीजी, ठीक है। और अपन इसको ऑर्डर ब्लॉक मार्क करते, ऑर्डर ब्लॉक क्या होगा, ये पूरी कैंडल हो जाएगी।
यहाँ तक, ठीक है। अब कहीं बोलेंगे फेयर पीओआई क्या होती है, पीओआई जो कैंडल के नीचे ये पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट यानी liquidity को पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं। कई लोग इसको पूरी कैंडल को भी मार्क करते हैं, तो आप करना चाहें तो कर सकते हैं। अब अपने पास नेक्स्ट जोन क्या होगा, ये वाला होगा कि मार्केट जब भी एफवीजी ऑर्डर ब्लॉक में अपने को वन मिनट टाइम फ्रेम पे एंट्री दे, अपन यहाँ से एंट्री लेने का प्लान करेंगे, ठीक है। सेम चीज ही हो गई। अब मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे नहीं आया तो यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कर दिया, ठीक है बॉस। अब मार्केट क्या हुआ कि अपने पास ये नेक्स्ट वाला जोन बच गया, कौन सा वाला, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा एफवीजी हो गया, ठीक है। अब इसको हटा देते क्योंकि ये कोई काम का नहीं है, और ये पूरा जो कैंडल है आपका as a order block work करेगी ये वाली कैंडल, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये तो हो गया आपका यहाँ पे एफवीजी, सॉरी ऑर्डर ब्लॉक होगा ये वाला, ये ऑर्डर ब्लॉक हो गया, एंड देन ये वाली जो कैंडल है ये हो गई एफवीजी, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो गया, मार्केट आपकी हेल्प करेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब मान लो ये मार्केट है, यहाँ तक आया ही नहीं, तो उससे पहले क्या करना है कि आपको ये first candle and third candle, हल्का सा गैप है, ज़्यादा नहीं है, तो मार्केट ने क्या किया उसी को फिल किया, देन आप यहाँ से भी एक नेक्स्ट एंट्री प्लान कर सकते थे, ठीक है। अगर आप इसको वन मिनट में स्विच करेंगे तो यहाँ कुछ ना कुछ लॉजिक आपको दिखेगा। और ये जो वाली एंट्री यहाँ पे है, कौन सी वाली एंट्री मैं बता देता हूँ, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट मैंने अपने Telegram में भी डाला था, काफ़ी लोगों ने यहाँ से बाई किया होगा तो एक अच्छा खासा बाइंग मोमेंटम मिला होगा यहाँ तक, ठीक है। ये मैंने Telegram में ऑलरेडी सारी चीज़ें डाली हुई है, आप जाके चेक करना एक बार, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि एज ए ये ऑर्डर ब्लॉक और पीओआई आपके लिए अच्छे से काम करेगा। अब ये काम कैसे करेगा, किस तरीके से आप सारी चीज़ें कर सकते हैं, वो आपको समझ में आना ज़रूरी है, ठीक है। तो मैंने इस वीडियो में आपको बताया कि एफवीजी कैसे होता है और कौन-कौन से एफवीजी काम करते हैं। तो एफवीजी दो ही काम करेंगे, एक रिसेंट वाला, एक एक्सट्रीम वाला, यानी कि जो सबसे पास है वो और एक सबसे दूर है वो। बीच में कितने ही एफवीजी आ जाए वो कोई काम नहीं करेगा आपका, ठीक है। वहां से मार्केट आपको ओनली सिर्फ ट्रैप करेगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू सो मच, जल्दी मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में।